हेलो, स्पाइस बॉक्स में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगी ट्रेडिशनल पोटैटो सैलेड कैसे बनाते हैं। सैलेड होने के बावजूद भी यूरोप और नॉर्थ अमेरिका में मेन कोर्स के साथ साइड डिश के तौर पे खाया जाता है। इसे पॉटलक और पिकनिक में पसंद किया जाता है क्योंकि इसे बार बार खाने को मन करता है। इस सैलेड में मुझे सबसे ज्यादा ये पसंद है, इसे बनाने में मेहनत नहीं लगती और सभी को पसंद आता है। और आलू खाने में किसे अच्छा नहीं लगता। तो इस क्रीमी पोटेटो सैलेड को बनाने में क्या क्या लगेगा देखते हैं। उबले हुए आलू, मेयोनीज, क्रीम, नींबू का रस, करी पाउडर, नमक, काली मिर्च और गार्निश के लिए धनिया के पत्ते। सबसे पहले उबले आलू को क्यूबिक शेप में काट लेंगे और एक बड़े से बाउल में रखेंगे। एक बार आलू ठंडे हो जाए तो उसमें मेयोनेज़ ऐड करेंगे, क्रीम, करी पाउडर, नमक, काली मिर्च पाउडर और धनिया के पत्ते। सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। देखिएगा कि आलू के सारे पीसेस इस क्रीमी सॉस के साथ मिक्स हो जाए। इसमें थोड़ा सा नींबू का रस डालिए। नींबू का रस मिलाने से इसके सारे फ्लेवर्स निखर के आएंगे और इसमें खटास भी आएगी। अब इसे सर्व करने की बारी है। मैंने कुछ गोभी के पत्ते सजा के रखे हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। हमें बस इनमें ये सैलेड भर देना है। गर्मी के मौसम में इस सैलेड को खाने का बड़ा मजा आता है, तो सर्व करने से पहले इसे फ्रिज में रख दीजिए।